आज से 36 गड़ विधानसभा का मौनसुन सत्र शुरू हो रहा है बस थोड़ी ही देर में विधानसभा शुरू होगी आपको दादे की विधानसभा की कारवाही शुरू होने बाले बस कुछी देर में और कारवाही से पहले कारे मंतरणा समिती की बैठक और सियम भूपेश बगेल विधानसभादक्ष डॉक्टर चरंदास महंत मौझूद है इसे के साथ मंतरी टीया सिंग देव डॉक्टर शिव कुमार डेहरिया भी मौझूद है पूर्वी सियम डॉक्टर रमन सिंग नेता प्रतिबक्ष नायरेंड चंदेल विधायक सत्य नायरेंड शर्मा भी इस बैठक में शामिल है आगुदादे की मौनसून सत्र में तीन हजार करोड का अनुपूरक बजट सरकार लेकर आएगी 21 जुलाई तक 36 गर्विधानसभा की कारिवाही चलेगी मौनसून सत्र चलेगा और सदन में पहले दिन दिवंगत विधायकों को श्रद्धानचली दी जाएगी और सत्र में आव विश्वास प्रस्ताफ लाएगा विपक्ष मौनसून सत्र में विधायकों ने 550 सवाल लगाए हुए है और आगुदादे की आज से 36 गर्विधानसभा का मौनसून सत्र शुरू हो रहा है मौनसून सत्र पर नेता प्रितिपक्ष नारहेंट चंदेल का बयान भी आया और कहा कि कॉंग्रिस सरकार को खेरने के लिए विपक्ष पूरी तरह से तयार है और विपक्ष की पूरी तयारी है सरकार की घोशना पत्र के जुटे वाइदे याद दिलाएंगे पी ऐसी घोटाला राशन घोटालेजर से मुद्दे सदन में उठाए जाएंगे इसे के साथ रेत के अवैद खनन से पुल पुलिया कमजोर हो रहा है सरकार रेत माफियाओं को सनरक्षन दे रही है ये तमाम बयान सामने आये हैं नारेंट चंदिल की ओर से आज 18 तारिक से 21 तक 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्र आहुत है और भारती जनता पल्टी और पूरे विपक्ष की भूपेश सरकार को कंगरेश सरकार को घहरने की पूरी तैयारी है हम इस 36 गड़ सरकार के असफलता को विफलता को इसकी नाकामी को इसके जन विरोधी काम को इन्होंने जो जन गोशना पत्र में जूटे वादे किये थे उसको और सबसे बड़ी बात बिगड़ती हुई कानून बेवस्था 36 गड़ में कानून और बेवस्था की सिती बद से बत्तर हो गई है आकंठ भरस्टाचार में ये सरकार डूबी हुई है कुला घोटाला, सराब घोटाला, पीएसी घोटाला, राशन घोटाला, जमीन घोटाला और इस पर जादा बाचुईत के साथ हमर समवादाता वैभाव शिर्पांडी हमर साथ जुड़का है तो वैभाव एक तरफ सत्र की कारवाही शिरू होने जा रही है वहीं दोसरी और विपक्षपी पूरी तरह से हमला करने के लिए तयार है बिलकुल अंतिम सत्र है तो जाहिर तोर पर वो तमाम मुद्दे सामने आएंगे जो पास साल में उठते रहे हैं और अभी जो मौझूदा परिस्थिती है उसे लेकर की सदन की भीतर हंगामा देखने को मिलेगा लेकिन आज चुकी सदन की कारवाई जब शुरू हो रही है तो पहले दिन तो दिवंगत जो विधायक है विद्यारतिन भसीन उनको स्रधानजली दी जाएगी और संभावता जो है स्रधानजली के बाद आज की कारवाई को इस्तगित कर दिया जाएगा लेकिन ये जो मौझूदा सत्र है जो की चार दिनों तक चलने वाला है अगले तीन दिनों तक जाहिर तोर पर विपक्ष काफी हमला वर दिखाई देगा उससे इंकार नहीं किया जा सकता और यही वज़ा है कि आज भाजपा के विधायक दल की एक बैठक भी होने जारी है से कहीं जादा तैयारी सत्तापक्ष ने भी कर रखी है और उनके तमाम मंत्री जो है जवाब देने के लिए बिलकुल तैयार बैठे हुए हैं भुपेश सरकार के पास अपने विकास से जुड़े हुए मुद्दे गिनाने के लिए बहुत सारे विशे हैं और विपक्ष के जो भी सवाल होंगे उसका जवाब तो दिया जाएगा लेकिन सबसे महतपूर जो रहने वाला है वो है अविश्वास प्रस्ताव जब अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा तो उस पर जो चर्चा होगी तो उसमें किन किन बिंदूों को जो है रिखांकित किया उस पर सबकी निगाए क्योंकि ठीक इसके बाद फिर चुनाव की तियारी में सबको जाना है चुनावी साल है तो जाहिर तोर पर वहां पर ये तमाम मुद्दे जो है उठेंगे गोजेंगे और इसी के भरोसे साथ सत्तापक्ष और विपक्ष दोनों ही जो है फायदा लेने क कोशिश में जी और वहां चुकि यहां पर भूपेश कैबिनेट की नई मंत्री नई जम्मिदारी के साथ सत्र में विधान सबब में कदम भी रखने जा रहे हैं तो और जादा ये एहम हो जाता है आज देखे अभी जो सरकार के भीतर की जो परिस्तिया बदली है उसमें जो मंत्रियों की विभागों में फिर बदल हुआ है मोहन मरकाम नए मंत्री के रूप में जो है शामिल हुए है आज वो सदन में बतौर मंत्री मोहन मरकाम शामिल हो रहे हैं उर्जा विभाग की जिमेदा और उपमुख्य मंत्री पद का दाई तो समालने एक बाद टी एस सिदेव सदन में सामिल हो रहे हैं तो वह सीटिंग विवस्ता जो है वह भी बदली हुई नजर आएगी आज सदन के बेतर में वह भी आपको दिखाई देगे तो इन तमाम चीजों का भी असर जो है सत्ता पक के तरफ से जो मौजूदा मंत्री है मोहन मरकाम उससे लेकर क्या बाते उनके तरफ से कही जा रही है जाहिर तो पर टिटपड़ी होगी जैसे वो चुटकी लेते रहे हैं और टीए सिदेव को लेकर के भी चूगी हमेसा सिदेव साब निसाने पर रहे हैं विवक्ष के तो इस बार सदन के भीतर में उसे लेकर कि क्या कुछ कहा जा रहा है ये भी देखने को मिलेगा लेकिन सब्सके ज़ादा जो निगाह किसी चीज पर है तो वह है अविस्वास परस्ता लेकिए वो तो पारित होने से रहा जाहिर इस तो और पर वो गिरी जाएगा क्योंकि संख् नजरे लगतार बनी रहेंगी और इस बेच ये भी माना जा रहा है कि आज से ये जो सत्र शिरो हो रहा है भारी हंगामेदार हो सकता है और इस बीच सदन की कारिवाई भी शिरो हो चुकी है चले सीधर रूख करते हैं यह समाजिक कारियों में सक्री रहे वे वैसाली नगर निर्वाचन छेतर से पतम बार सन 13 में तथा दूसरी बार सन 18 में भारती जनता पार्टी के टिकेट पर चत्तिर गड़ गुदान सबा के सदस निर्वाचित हुए थे आप 33 गड़ गुदान सबा की याचकर समयते के सदस रहे वे विराई नगर पाल कर निगम के महापर भी रहे इनकी पढ़ाई लिखाई भ्रमन एम खेर में विरूची थी उन्होंने अपने च्छत के सरवांगेड विकास के लिए महतपूर योगदान दिया है उनके निदन से प्रदेश ने एक वरिष्ट राजनेता चतर समाज सबी को खो दिया है स्री भानुपताक सिंग जी का जनम 14 मई 1923 को राएगार राजपरिवार में महाराजा चक्रदर सिंग के हां हुआ था वे प्रारम से ही राजनितिक के हम समाजिक कारियों से जुड़े रहे सन सरुसट में गडगोडा विधान सबा से कांग्रेस पार्टी के टिकेट पर अभी भाजित मत्प्रदेश विधान सबा के सदस निवाजित हुए तथा उन्होंने अभी वाजित मर्द प्रदेश सासन में आदिम जाती का लियान मंत्री का अपद जाहित भी समाला सरवजिक जीवन में आपकी सिवाओं को हमेशा याद रखा जाएगा उनके निदन से प्रदेश ने एक वरिस राजनेता कुसल प्रशासक तथा सामाज से वेको खो दिया है मन्य अधक्च महुद है विद्यर अतनवसीन जी इसी इदान सभा के लगातार दो बार सदसर है बहुत ही मिलन सार ब्यक्ति अब मुरिद भासी तो थे ही अलप भासी भी थी और दलगत भावना से उपर उड़कर उनके संबन सभी दल के लोगों से थे इंजिनिंग की पढ़ाई उन्होंने की और उसके बाद भिलाई उनका कारिच्छत रता जन्मतों चिंदवारा मुद अधक्च महुद है भिलाई में भारती जनता पार्टे के जिले के विभीन पदोप्र वासीन रहे नागरिक्स साकारिब बेंग के अध्यक्ष के रूप में उसकी सारजिनिक जीवन की सुरुवात हुई और उसके बाद भिलाई नगर निगम के महापार और फिर बिधायक के रूप में उन्होंने सिवाय दी अध्यक्स मौद है जब उनका स्वाथ खराब था उनसे मैं मिलने हास्पिटल भी गया था इतनी बड़ी बीमारी थी उसके बावजूद भी बिल्कुस सहज और बाद चीत भी में उसके यह नहीं लगता था कि इतनी बड़ी बीमारी उसको है जबकि ब्रेन में कैंसर पहुँच चुका था डाक्टर नों पहले बताया था तो मैं मिलने गया था लेकिन जब उससे मिला तो मुझे संका हुई कि तो यह बीमारी है भी कि नहीं कि बाद चीत में बिहार में बिलकुर वो समान बिहार हो कर रहते हैं फिर डाक्टर से पूछा तो डाक्टर साफ सहज में बीमारी है बहुत जाजा दिन के मिहमान नहीं है बीमारी बहुत गंभीर है अब बिलकुर लेकिन उनका बिहार बिलकुर सहज है तो ऐसे ब्यक्ति मारे विधान सबा को साथ ही दूर्ग जी लेको और पूरे उस परवार को ही हुआ है मैं उसके दुख में पूरे परवार के साथ उनके भागीदार हूँ और उने सद्धान जी अर्पित करता हूँ आदर्डी भानुप्रताप सिंग जी 90 साल के उम्र में उनका द्याव सानुवा राजज चक्रधर जी के छोटे भाई थे जहां कला रायगर्ण कला और संस्कृति के जो परंपराएं हैं उसको भी भानुप्रताप सिंग जी ने आगे बढ़ा है उसके सांसा समाच सेवा के छे संक्री रहे इंटक में भी मजदूर संगठन से भी जुड़े रहे आदवासियों के लिए जो संगठन बनाये उसके माध्धम से जहिंद मोटर ट्रांस्पोर्ट उससे भी जुड़े रहे और समाजी क्षेत्र में लगा तार उसकी सक्रिता बनी रही संग सट लेके बहत्तर तक वो विधायक थे और उसे बीच में संवी सासन में वो आदिम जाती कल्यान भाग के मंत्री भी रहे तिस प्रकार से उनके निधन से एक पूर्णी छती हुई है अद्यक्ष मौद है दोनों महान भाव के जाने से निश्चित रुप से चतीज़ग यहां संग अधि विध्यारतन भसीन जी को स्वधासुमन अपित करता है अपने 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 दर तोर से मानि अजयक्ष मौद है आपने दो लोगों के निधन का उलेट किया माननी विद्यारतन भसीन जी के अंतेस्टी में हम सब लोग सामिल होने के लिए गए थे और जब वो रामक्रिश्च्ट मिस्थन अस्वताल में भरती थे उनके स्वास्थ की जानकारी भी हम सब लोग लेने के लिए गए थे मानिय अध्यक जी विद्यारतन भसीन जी बहुत सवज सरल और विनम्र व्यक्तितु के धनी थे महापोर के रूप में या दो बार चतीस गड़ की विधान सभा के सदस्य के रूप में उन्होंने आम जनता की सेवा की वो भारतिय जनता पाल्टी के बहुत निष्ठावान कारे करता थे सकरी कारे करता थे और जब भी उनसे हम लोग मिलने गए उन्होंने अपनी पीड़ा को हम लोग के सामने में ब्यक्त नहीं किया सहजता से मिलते थे हस के मिलते थे उनके परिवार के लोग